नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका क्रेजी क्रिप्टो मिंटू में आज बात करेंगे कुछ एलिवेंसी की बर्निंग से लेकर दूसरा मार्केट में ये बहुत जल्दी जल्दी उपर नीचे क्यों हो रहा है और FOMC क्या प्रेडिक्ट हो रहा है अब कि इंट्रेस्ट कितना बढ़ सकता है और एथिरियम में जस्टिन सन ने क्या लोचा कर दिया चलिए सब को एक बार देरे देरे कबर करते हैं पहले लेत चार दिन में आपको ये सारी चीजे मालम पड़ जाएं क्या चला है लेकिन क्या है कि मार्केट के इसाब से प्रेडिक्शन पहले शुरू हो जाती है तो वही कुछ जब प्रेडिक्शन चल लाई ही जो क्रप्टो के लिए और मार्केट के लिए अच्छी होगी अब उमीद ये की जा रही है कि 0.25% के साब से interest increase किया जा सकता है तो ये तो बहुत कम होगे साब जो कहते हैं प्रेडिक्शन हो रहा था पहले उससे तो बहुत कम होगे है कि 0.25% बहुत कम है और 80% लोग इस चीज़ों मान के चल रहा है कि अब जो interest rate होगा वो ये होगा ये होगा तो कह हरे आली एक अच्छी खासी आपको देखने को मिल सकती है क्यों का मार्केट आज कल पॉजिटिव चीजों को भी को रिकनाइच कर रहा है कुछ पॉजिटिव आता है तो मार्केट आपको उपर को दिखाई देता ही है पहले हम पॉजिटिव बात करेंगे उसके बाद नेग पॉर्टेंड होगे वो यह हो गई किसा इन्हों ने जो अनलॉकिंग करने थी यानि के लगबग डेड़ सो मिलियन टोकन्स की वो अब यह नहीं कर रहे हैं इसको इन्हों ने पॉस्पॉर्ण कर दिया है तो सब देखिए जब कोई चीज ऐसी होगी तब यह कह रहे हैं किसा हम इसको यह अनलॉकिंग है वो तो होगी लेकिन अब यह कहना है कि हम इसको अनलॉक अभी नहीं कर रहे हैं इसको पॉस्पॉर्ण कर रहे हैं तो उसका इंपक्त आपको देखिए प्राइज पर भी नज़र आया अब यहां पर मैं आपको एक चीज और कहना चाहूँगा उसको 500% profit में कैसे ले जाना है यह developers के हाथ में माल लीजिए अभी इसका 90% किसी भी token का माल लिए डेवलपर चाहें तो इसको 500% profit में भी पहुचा देंगे क्यों अगर वो कहीं अच्छी अच्छी लिस्टिंग करा दें अच्छी खासी मोटी संख्या में बर्निंग करा दें वेल्स को मोटी संख्या में बाइंग करा दें भाई उसका प्राइस उस टोकन का रॉकेट हो जाए अब कहना है कि हम नहीं करेंगे तो वह भी हमने आपको बता दिया तो यह कंपरिजेन करना कि पहले क्या और आप क्या हाँ उसकी अब सबकी इनकी वह करत है उसी काम के लिए आ रहे है कि आप बर पल पर बदलेंगे नहीं आप कब वाईट पर कुछ किया राएं आप कर कि सर आपने तो पहले करता लिस्ट पूरी थी मैंने आपको दी अब ओक हम नहीं कर रहे तो भाई उनकी मरजी है वो भी आपको पता दिया नहीं कर रहे तो यह कृप्टो करणसी भाई पांच मिनट में गेम चेंज हो जाता है तो आप भी इस चीज़ को अमें इसको दिमाग म बना के रखिए कि पांच मिनट में सारी चीज़ें चेंज हो जाती है नेगेटिव की पॉजिटिव और पॉजिटिव की नेगेटिव कंपेरिजन नहीं हो सकता आभी दभाई ध्यान से सुनिये ठीक है तो यह अच्छा खासा पंप दिखाई दे रहा होगा अब आते हम LUNC पर LUNC में अभी बर्निंग अच्छी खासी होई लेकिन ये बर्निंग किस ने की किसी एक्षेंज ने नहीं किये ये किये है कम्यूनिटी ने अब कम्यूनिटी स्टॉंग होगी तो देखिए फिर कुछ न कुछ हो जाएगा कम्यूनिटी ने अभी इमाली ये पिछले चार दिन में 20 million token burn कर दिये ये क्या है power of कम्यूनिटी तो कम्यूनिटी ने इतने बर्नि किया तो उसमें किस किस ने किया हेपो इननोंने जाधा जाधा बर्नि किया उसमें है हैप़ी कैथी क्रिप्टो इसने 9 million जो है token burn किये कौन से LUNC और creation coin ने किये हैं 7 million 7.2 million LUNC burn किये तो ये तो हो गए वो ये validator है वागाईदा validators ने इतना ये अपने खाते में ऐसे burn करना बड़ी बात है ये और इसके बाद LUNC जो DAO है उसने आप तक total जो burning किये अपनी तरब से वो 435 8 million token की burning की है तो ये कुछ वो burning है जो आप बहुत जाला हो रही है जल्दी हो रही है देखिए किसी भी token की supply कम होगी तो price भी आपको कहीं ने फिर बढ़ता हुआ जल्दी जल्दी नजर आएगा तो ठीक है भाई exchange नहीं कुछ कुछ ज्यादा कर रहे तो community अपनी तरब से कर रही है तो अच्छी बात है भाई हमें तो मतलब उससे कि supply कम हो तो यह कर लूएंसी जिनके पास है उनके लिए अच्छी ख़बर हो सकती है कि भाई चलिए burning में कहीं ने कहीं जब community सामने आने लगी है तो प्राइज भी आपको देर सभीर बढ़ता हुआ ने जर आएगा लेकिन फोमो में नहीं आना भाई सिद्धी सी बात बताओं आपको अब आते हैं कुछ ऐसी नहीं हुआ है जो मार्केट पर थोड़ा बहुत impact भी डाल सकती है यह तो थी positive चीज ठीक है अब आते हैं जो option expiry है BTC का उसमें देगे लगबग 1.48 billion dollar का जो है expiry होना है आज ही आज और रात में यानि कि जब हमारे रात है तो वहाँ पर दिल होगा तो आप यह माल लीजिए आज ही माल लीजिए क्योंकर यह कुछ एक बज़े के बाद इस्ता चला जाएगा क कुछ एक बज़े से पहले रह जाएगा तो आप आज ही मान के चलें कि 1.48 billion BTC की आज ही expiry भी होनी है तो यह कहीं ने कहीं मार्केट को बहुत ज़्यादा उपर नीचे कर सकता है अगला है जस्टिन सन इसका तो आपने नाम सुना होगा इसने क्या करा है कम से कम 10,000 Ethereum को पॉ उल्टा करता है सब कुछ यानि नियूच को चलती है मार्केट कहीं चलता है मार्केट कहीं चलता है तो नियूच कहीं चलती है आज कल सब कुछ उल्टा हो रहा है तो मेरा काम है आपको जो चीज चल लई है वह बताना यहां जस्टिन सन ने लगवक 15 million dollar के Ethereum पो लो निक्स ए अमेरा काम है आपको बताना एक तरह से आगा करना मार्केट का क्या होगा वो तो आप देखेगा अगला है साब अमेरिका से नियूच है और अभी काभी थोड़ा सा ट्रेंड हो गई और वो ट्रेंड इसलिए हो गई यह हैं सिनेटर हैं यानि के वहां की सांसद हैं उन्होंने SSE को बुलाए भाई के आप जो है क्रप्टो में जो कुछ हो रहा है उसको बहुत ही सक्त कानून बनाईए वो इसलिए कि उन्होंने काया कि पिछले 12 महीने में जितने फ्रॉड हुए हैं वो केबल और केबल एक्षेंज ही ज्यादा वो कहते हैं कि एक्षेंज और डवलपर यह क्या है कि अपने ही बजन से दवे हुए हैं इन्होंने इतना ज्यादा वो गबले बाजी कर ली है कि यह अपने ही बजन से दवे हुए हैं और इन्होंने साब साब का है SEC मतलब Security and Exchange Commission क्रप्टो में बहुत सक्त कानून आना चाहिए जिससे कि यह जो चीजें हो रही है वह बिल्कुल ना हो एक फेर तरीके से जो जैनुएन इन्वेस्टर है उसका कहीं फाइदा होना चाहिए कानून ऐसे बनाईए तो कुल मिला के अच्छी बात है यह जो मैंने अभी उदारन दिया नहीं यह वीडियो देखा है और आज की डेट से उसा कामपेशन करो संभव नहीं है पांस मिनट में सब कुछ वल्टा सिधा हो जाता है यह करप्रोक्रंसी है भाई कांची रहे हो तो यह है साब कुछ वो मिली जूली खबरें जो पॉस्टिब भी है और नेगेटिब भी है तो आप देखिएगा मार्कें तो अलर्ट रहे है कि अलर्ट रहने से ही आपका कुछ बला हो सकता है तो चलिए फिर मिलते हैं नमस्कार